Hello guys, welcome to Medical Plus Point YouTube channel. और आज का जो टॉपिक होने वाला है वो है HB estimation, यानी कि hemoglobin estimation. अब HB estimation या एस्टिमेशन ऑफ hemoglobin होता क्या है? देखो, hemoglobin आपको पता है कि क्या होता है और कौन कौन से इसके टाइप होते हैं hemoglobin के। यदि आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन में लास्ट में उसका वीडियो के एंड में उसका लिंक है और वो वो वीडियो आप देख सकते हो, ठीक है। और ये वीडियो क्या सीरीज वाइज होती है, आप सीरीज वाइज देखोगे तभी आपको मजा आएगा, ठीक है। और अब हम शुरू करते हैं हमारा एस्टिमेशन ऑफ hemoglobin. देखो, पहला मेथड कौन सा है hemoglobin का, वो है टालक्विस्ट मेथड। देखो, टालक्विस्ट मेथड में क्या है कि टालक्विस्ट मेथड में कंपैरिजन ऑफ कलर, कलर का हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। Comparison of colour of whole blood on blotting paper with reference standard. देखो, टालक्विस्ट मेथड में क्या होता है कि ब्लोटिंग पेपर होते हैं, एक एच बी स्केल बुक होती है। क्या होती है? एक एच बी स्केल बुक होती है, ठीक है। उसमें क्या होता है, हर कलर के हिसाब से, कलर कोड के हिसाब से एक बुक होती है वो, और उसमें क्या होता है, ब्लोटिंग पेपर से हम होल ब्लड को लेते हैं उस पर, और उस पर के द्वारा हम कलर को मैच करते हैं, ठीक है। आप डिटेल जानना चाहोगे टालक्विस्ट मेथड में तो ऊपर लिंक है वीडियो का, वीडियो पे क्लिक करके आप उसका मेथड देख सकते हो, hemoglobin estimation का टालक्विस्ट मेथड का, ठीक है। तो पहला मेथड कौन सा हो गया दोस्तों? पहला मेथड है टालक्विस्ट मेथड। इसमें क्या करते हैं हम, कंपेरिजन कर, कलर का कंपेरिजन करते हैं, ठीक है। दूसरा मेथड क्या है दोस्तों? दूसरा मेथड है हमारा साइली मेथड या एसिड इमेटिन मेथड। ये क्या है? साइली मेथड या एसिड इमेटिन मेथड। अब इसमें हम कौन सा इक्विपमेंट यूज में लेते हैं वो वो इंपॉर्टेंट है थोड़ा। तो इसमें हम यूज लेते हैं हमारा साइली हीमोग्लोबिनोमीटर, ठीक है, हीमोग्लोबिनोमीटर, ठीक है। तो ये आप याद रख लेना कि साइली मेथड या एसिड इमेटिन मेथड में हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज लेते हैं, वो हम इंस्ट्रूमेंट यूज लेते हैं साइली हीमोग्लोबिनोमीटर, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा इंस्ट्रूमेंट। अब देखो इसकी थ्योरी पढ़ो आप डिटेल से, आप इन दोनों मेथड को जानना चाहोगे डिटेल से क्या होते हैं तो वीडियो के लास्ट में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप डिटेल से देख सकते हो। तो साइली मेथड या एसिड इमेटिन, इसको बोलते हैं हम एसिड इमेटिन मेथड। क्या बोलते हैं? Acid emetin. अब भैया एसिड इमेटिन उसका नाम कैसे पड़ा वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखो, साइली मेथड या एसिड इमेटिन मेथड हम पढ़ेंगे। इसमें इंस्ट्रूमेंट कौन से यूज लेते हैं हम? इसमें इंस्ट्रूमेंट यूज लेते हैं हम हीमोग्लोबिनोमीटर। कौन से लेते हैं? साइली का हीमोग्लोबिनोमीटर हम यूज में लेते हैं, ठीक है। Hemoglobin is converted to acid hematin by addition of N by ten H C L. Hemoglobin जो है वो N by ten H C L के से मिलकर एसिड इमेटिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो hemoglobin क्या करता है, hemoglobin जो है वो इस रिएक्शन में hemoglobin जो है वो N by ten H C L से रिएक्शन करके अपना क्या बना लेता है, hemoglobin जो है वो N by ten H C L से रिएक्शन करके एसिड इमेटिन बना लेता है, एसिड इमेटिन, ठीक है।
अब बात करेंगे कि एसिड हेमेटिन होता क्या है। एसिड हेमेटिन क्या होता है कि hemoglobin में यदि हम N by ten H C L मिला देते हैं तो वो बन जाता है हमारा एसिड हेमेटिन। वो रिएक्शन कौन सी होती है हमारी? एसिड हेमेटिन, ठीक है। अब एसिड हेमेटिन से क्या होता है, कलर चेंज होता है, कलर चेंज होता है, वो भी हम आपके आगे पढ़ाएंगे। इसमें लिखा है hemoglobin is converted to acid hematin by addition of N by ten H C L. Acid hematin is insoluble and is colloidal substance. अब एसिड हेमेटिन क्या है, इनसोल्यूबल यानी कि अघुलनशील होता है and is a colloidal substance. Colloidal substance क्या होता है, जब दो सॉल्यूशन आपस में मिल जाते हैं ना और कलर चेंज कर देते हैं उनको बोलते हैं हम कोलाइडल सब्सटेंस, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है brown colour of the acid hematin depends on the concentration of hemoglobin. अब इन रिएक्शन के अंदर यदि ब्राउन कलर आता है, ब्राउन कलर इन रिएक्शन के द्वारा प्रेजेंट होता है तो वो एसिड हेमेटिन की रिएक्शन को प्रदर्शित करता है, ठीक है। अब इसका जो मेजर एडवांटेज क्या है भैया, साहिल hemoglobin का जो मेजर एडवांटेज है वो है कि ये जो मेथड का यूज ग्रामीण क्षेत्रों में इस मेथड का यूज अधिक किया जाता है। अब क्यों, ग्रामीण क्षेत्रों में क्या है कि बिजली की आपूर्ति कम होती है और उसमें क्या hemoglobin की यदि जांच करनी है तो इजीली हम कर सकते हैं। Where electricity is not available, जहां इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहां हम इस मेथड का यूज में ले सकते हैं। The disadvantage of this method, अब इस मेथड का डिसएडवांटेज आप देख लीजिए, is that methaemoglobin यानी कि methaemoglobin, carboxy hemoglobin and sulphi hemoglobin यानी कि इन तीनों प्रकार के hemoglobin को convert not converted to acid hematin यानी कि यानी कि मैथीहीमोग्लोबिन, कार्बोक्सी hemoglobin और सल्फो hemoglobin, ठीक है। तो ये तीनों hemoglobin के जो है वो एसिड हेमेटिन में कन्वर्ट नहीं होते हैं, ये याद रखना। And proper standard is not available, और इसका जो प्रॉपर स्टैंडर्ड यानी कि प्रॉपर जो रिजल्ट है वो नहीं होता है, ठीक है। तो इसके एडवांटेज क्या क्या है, साहिल हीमोग्लोबिनोमीटर के एडवांटेज ये है कि रूरल एरिया में जहाँ इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहां हम इसका यूज कर सकते हैं। और इसके डिसएडवांटेज क्या है, अब डिसएडवांटेज में क्या है कि भैया एक तो मैथीहीमोग्लोबिन, उसके बाद कार्बोक्सी hemoglobin और सल्फी hemoglobin, ये तीन प्रकार के hemoglobin कन्वर्ट नहीं होते हैं एसिड हेमेटिन में। बेसिकली साइली हीमोग्लोबिनोमीटर जो है या साइली मेथड जो है या एसिड हेमेटिन मेथड जो है वो एसिड हेमेटिन रिएक्शन के ऊपर डिपेंड करता है। एसिड हेमेटिन मैंने रिएक्शन आपको बता दी, जब hemoglobin N by ten reaction करता है तो वो एसिड हेमेटिन बना लेता है। अब आपको ये दो मेथड मैंने आपको क्लियर करा दी है, पहला है टालक्विस्ट मेथड और दूसरा है एसिड हेमेटिन मेथड, ठीक है। डिटेल में लेना चाहते हो वीडियो के लास्ट में लिंक है, वहां पर जाके आप देख सकते हो, ठीक है। अगला मेथड है एल्कलाइन हेमेटिन मेथड। अभी एल्कलाइन हेमेटिन मेथड क्या है दोस्तों, नाम से पता पड़ रहा है एल्कलाइन हेमेटिन मेथड। देखो hemoglobin is converted to alkaline hematin by the addition of N by ten and N A O H. Hemoglobin जो है वो एन बाई टेन है या एन ओ एच के द्वारा एल्कलाइन हेमेटिन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। hemoglobin जो है वो एन बाई टेन या एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा एसिड हेमेटिन में सॉरी एल्कलाइन हेमेटिन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। एल्कलाइन हिमेटिन में क्या होता है, कन्वर्ट होता है। इसमें लिखा है haemoglobin is converted to alkaline hematin by the addition of N by ten and N A O H. Haemoglobin जो है वो N by ten N A O H के द्वारा एल्कलाइन हिमेटिन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। It forms a true solution and can be measured colorimetry. देखो यानी कि ये जो सॉल्यूशन बना ये एक तरह से रिलायबल सॉल्यूशन है, हम इस पर विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। और कैलोरीमेट्री, अब कैलोरीमेट्री के द्वारा इस सॉल्यूशन का हम यूज में ले सकते हैं, यानी कि इस सॉल्यूशन की जो जांच कर सकते हैं वो कैलोरीमेट्री द्वारा कर सकते हैं। कैलोरीमेट्रिकली क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जहां पर विभिन्न जो नैनोमीटर जो फॉर्म्स होते हैं वो सेट किए जाते हैं और कैलोमीटर के द्वारा हम इस मेथड को यूज में ले सकते हैं। Fetal haemoglobin is not converted to alkaline hematin. अब फिटल hemoglobin जो है वो कन्वर्ट नहीं होगा एल्कलाइन हिमेटिन के द्वारा, तो एल्कलाइन हिमेटिन मेथड के द्वारा फिटल hemoglobin कन्वर्टेड नहीं होता है, बाकी सारे hemoglobin कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। hemoglobin का टाइप नहीं पता है आपको कौन कौन से टाइप होता है, तो वीडियो के लास्ट में लिंक है, वहां पर जाके आप देख सकते हो, ठीक है। तो हमारे तीन मेथड क्लियर हो चुके हैं। अगला है हेल्डेन मेथड। हेल्डेन मेथड क्या होता है, in this method R B C are lysed. इस मेथड में हम आर बी सी को क्या कर लिया जाता है, लाइज कर लिया जाता है। इस मेथड में हम आर बी सी को जो है वो हम लाइज करते हैं। लाइज क्यों करते हैं, लाइज करेंगे तब वो एक तरह से वो ब्रेकडाउन हो जाएगी और hemoglobin ज्यादा मात्रा में बनाएगी। In this method R B C are lysed, इस मेथड में आर बी सी को लाइज करते हैं and carbon monoxide is added to convert H B carboxy haemoglobin. देखो इस मेथड में जो जो रिएक्शन होगी मैं आपको बता रहा हूं, hemoglobin और कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड की रिएक्शन करवाएंगे तो हमको प्राप्त होगा कार्बोक्सी hemoglobin. क्या होगा, कार्बोक्सी hemoglobin. तो इस मेथड में हम hemoglobin की रिएक्शन यदि कार्बन मोनोऑक्साइड से कराएंगे तो कार्बोक्सी hemoglobin मिलेगा, whose colour is compared with that of a standard. अब जो कलर हमको मिलेगा ना वो स्टैंडर्ड के रूप में, यानी कि एक मानक के रूप में हमको मिलेगा, ताकि उस कलर से हम पता लगा सकते हैं कि hemoglobin कितना है, ठीक है। It is also known as a carboxy haemoglobin method. अब इसको क्या बोलते हैं, कार्बोक्सी hemoglobin मेथड बोलते हैं। देखो हेल्डेन मेथड क्या है, हेल्डेन एक साइंटिस्ट का नाम है, उसके द्वारा एक मेथड पढ़ा। इस मेथड में हम क्या करते हैं, hemoglobin की रिएक्शन कार्बन मोनोऑक्साइड से कराते हैं। सबसे पहले इस मेथड में हम आर बी सी को लाइज करते हैं। आर बी सी को लाइज करने के बाद hemoglobin की रिएक्शन कार्बन मोनोऑक्साइड से कराते हैं तो कार्बोक्सी hemoglobin हमको मिलता है। अब वो जो कार्बोक्सी hemoglobin है उसके द्वारा हम स्टैंडर्ड का पता लगा सकते हैं। अब इसको कार्बोक्सी hemoglobin मेथड भी बोलते हैं। मेथड के नाम आपको पता होना चाहिए, वो एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं और साथ में ट्रिकी क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। केवल मेथड के नाम आपको पूछ लेगा ट्रिक से, ठीक है। अगला है oxy haemoglobin method. Oxy haemoglobin में zero point zero four percent liquid ammonia या ammonium hydroxide it is used which is lyse the red cell. अब इस मेथड में क्या करेंगे, हम लिक्विड अमोनिया से आर बी सी को लाइज करा देंगे, ठीक है। यानी कि लिक्विड अमोनिया अमोनियम हाइड्रोक्साइड का यूज करेंगे हम आर बी सी लाइज के लिए।
O D of oxy haemoglobin solution, अब जो सॉल्यूशन बनेगा वो बनेगा oxy haemoglobin taken at five forty nanometer in a calorimeter. अब जो सॉल्यूशन बनेगा ना उसको पाँच सौ चालीस नैनोमीटर में कैलोरीमीटर द्वारा देखेंगे। कैलोरीमीटर से हम क्या करते हैं, रीडिंग लेते हैं, ठीक है, विभिन्न कंसंट्रेशन पर रीडिंग लेते हैं कैलोरीमीटर से। तो पता हो गया आपको ऑक्सीहीमोग्लोबिन में क्या है कि हम लिक्विड अमोनिया से आर बी सी को लाइस करा देते हैं, उसके बाद जो सॉल्यूशन है उसको ऑक्सीहीमोग्लोबिन बोलते हैं। ऑक्सीहीमोग्लोबिन सॉल्यूशन को हम पाँच सौ चालीस नैनोमीटर पे इजीली विजिबल करते हैं कैलोरीमीटर से द्वारा और रीडिंग उसकी लेते हैं कंसंट्रेशन, ठीक है। तो दोस्तों अगला हमारा मेथड है वो है साइन मैथिन hemoglobin मेथड। देखो this is most accurate and preferred method of haemoglobin estimation. ये जो मेथड है वो बहुत एक्यूरेट होता है, ठीक है, hemoglobin estimation के लिए। Hemoglobin is converted to methemoglobin by potassium ferricyanide. Hemoglobin is converted to methemoglobin by potassium ferricyanide, ठीक है। एक रिएक्शन ये होगी, दूसरी है and then to cyanmethemoglobin by addition of potassium cyanide, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ। देखो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें बेसिकली दो रिएक्शन होती है। कौन कौन सी? यदि hemoglobin की रिएक्शन हम पोटेशियम फेरिकनाइड से हम करवाते हैं तो हमको मिलता है मैथीमोग्लोबिन, मैथीमोग्लोबिन, और hemoglobin की रिएक्शन हम पोटेशियम साइनाइड से कराते हैं तो हमको मिलता है साइन मैथीमोग्लोबिन, साइन मैथीमोग्लोबिन। अब जो वैल्यू आएगी हमारी उसको हम कैलोरीमीटर से द्वारा पाँच सौ चालीस नैनोमीटर पर हम देखेंगे, ठीक है। बेसिकली साइन मैथीमोग्लोबिन में क्या होता है, दो रिएक्शन होती है, पोटेशियम फेरिकनाइड और पोटेशियम साइनाइड। पोटेशियम फेरिकनाइड और पोटेशियम साइनाइड की रिएक्शन हम hemoglobin से कराते हैं तो हमको पोटेशियम फेरिकनाइड में हमको मिलता है मैथीमोग्लोबिन और पोटेशियम साइनाइड में मिलता है हमको साइनोमेथोग्लोबिन। अब इन दो रिएक्शन के द्वारा जो हमको सॉल्यूशन मिलता है वो सॉल्यूशन को हम कैलोरीमीटर द्वारा पाँच सौ चालीस नैनोमीटर पर हम देखते हैं और उसका कंसंट्रेशन के द्वारा hemoglobin की वैल्यू पता लगाते हैं। अगला है स्पेसिफिक ग्रेविटी मेथड और दूसरा है गैसोमेट्रिक मेथड। देखो स्पेसिफिक ग्रेविटी मेथड क्या है, फिजिकल मेथड। ये फिजिकल मेथड होता है by using C U S O four, यानी कि कॉपर सल्फेट को हम यूज में लेंगे तो हम स्पेसिफिक ग्रेविटी मेथड द्वारा पता लगा सकते हैं। दूसरा है gasometric method, oxygen combining capacity. Gasometric method जो है वो ऑक्सीजन कंबाइंड कैपेसिटी रखता है। आप इन दोनों मेथड के आपको नाम याद रख लेना है, ठीक है, ओनली नेम बस। अब साथ में स्पेसिफिक ग्रेविटी मेथड में क्या यूज करते हैं, सी यू एस ओ फोर, और गैसोमेट्रिक में ऑक्सीजन कंबाइनिंग कैपेसिटी होती है, ठीक है। तो ये कुछ मेथड थे आपके सामने, कौन कौन से मोस्ट मेथड है वो मैंने आपको बता दिए हैं। साथ में hemoglobin estimation करने के कौन कौन से मेथड है वो मैंने आपको बता दिया। कहीं भी कोई डाउट लग रहा हो, कोई भी रिएक्शन आपको समझ में नहीं आई हो, नीचे आप कमेंट कर देना, वो भी मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझा दूंगा। साथ में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड है टोलक्विस्ट मेथड और साइल hemoglobin मेथड, वो भी यदि आप डिटेल से जानना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है।
अब है भैया significance of H B value. Hemoglobin value यदि लो होती है तो बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ता है, hemoglobin वैल्यू यदि हाई होती है तो बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हम पढ़ लेते हैं। देखो सबसे पहले बताते हैं लो एचबी वैल्यूज। यदि hemoglobin हमारा डाउन होगा तो हमको क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। Low H B values are obtained in various types of anaemias. Low hemoglobin की वैल्यू जो विभिन्न प्रकार के एनीमिया को दिखाती है, यानी कि hemoglobin कम होगा तो हमको विभिन्न प्रकार के डिफरेंट टाइप के एनीमिया आपको देखने को मिलेंगे। एनीमिया नहीं पता कोई दिक्कत नहीं है, अब अगली क्लास हमारी एनीमिया की भी हो सकती है, ठीक है। लोअर the H B यानी कि hemoglobin उसमें कम होगा, more severe is the anaemia. यदि किसी पेशेंट में यदि hemoglobin कम होता है तो वो बेसिकली एनीमिक पेशेंट बोलते हैं हम उसको, यानी कि उसमें एनीमिया का प्रभाव देखने को मिल सकता है, ठीक है। एनीमिया में भी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, कौन कौन सा एनीमिया हो सकता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है, ठीक है, हीमोलाइटिक एनीमिया हो सकता है, और विभिन्न प्रकार के एनीमिया आपको देखने को मिल सकते हैं। तो यदि hemoglobin की वैल्यू कम है तो वो पेशेंट एनीमिक है, एनीमिक कंडीशन में आपको hemoglobin वैल्यू कम देखने को मिलेंगी। साथ में आप दो तीन टाइप लिख सकते हो। बेसिकली जो कॉमन टाइप है वो है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, जो आयरन कमी से होता है। उसके बाद हीमोलाइटिक एनीमिया, जो ब्लड सेल्स होती है वो लाइसिस हो जाती है, उसके द्वारा हीमोलाइटिक एनीमिया आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। डिटेल में भी वीडियो है इसकी, ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगी एनीमिया कितने प्रकार के होते हैं, और साथ में एमसीक्यू वाली वीडियो देखना चाहते हो जो बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट मिलेगी आपको, वो इजीली आपको अगली वीडियो में आपको बता देंगे। फिर जो हमारी सीरीज चल रही है वो भी हम आपको अगली वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। Peripheral smear evaluation helps in typing of anaemia. अब एनीमिया का हम डायग्नोस किससे करते हैं, पीबीएफ से करते हैं, स्लाइड बना के करते हैं। आपको बस थोड़ा नाम याद रख लेना, ठीक है, पीबीएफ के द्वारा। उसके बाद है हाई एचबी वैल्यूज। यदि hemoglobin हाई हो जाता है किसी पेशेंट में तो क्या क्या कंडीशन आपको देखने को मिलेंगी। देखो high H B values more than सत्रह ग्राम पर डेसीलीटर, यदि सत्रह ग्राम पर डेसीलीटर से किसी पेशेंट का hemoglobin हाई हो जाता है हाई हो जाता है तो are observe in polycythaemia, polycythaemia आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। पॉलीसाइथेमिया क्या होता है, आरबीसी की अधिक मात्रा में वृद्धि होना, ठीक है। पॉलीसाइथेमिया रुबेरा वेरा पीआरबी आपको देखने को मिलेगा, पॉलीसाइथेमिया रुबेरा वेरा आपको देखने को मिलेगा। ये डिजीज के नाम आपको पता होना चाहिए कि लो एचबी होता है तो कौन सी डिजीज होती है, हाई एचबी होता है कौन सी डिजीज होती है। इतना डिटेल में मत जाओ, ओनली आपको नाम याद होना चाहिए, ठीक है। एंड सेकेंडरी इरिथ्रोसाइटोसिस, इरिथ्रोसाइटोसिस आपको देखने को मिलेगा, आरबीसी अधिक मात्रा में उसकी वृद्धि हो जाना। Then later is encountered in causes by kidney tumours, और अधिक मात्रा में यदि इसकी सीवियर कंडीशन हो जाती है हाई hemoglobin की, वो किडनी ट्यूमर्स यानी कि किडनी में गांठ आपको देखने को मिलेगी। High altitude causes of hypoxia, And chronic pulmonary disease, hypoxia हो सकता है, क्रोनिक पल्मोनरी डिजीज हो सकती है हाई hemoglobin से, ठीक है। कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज हो सकती है, आपको जन्मजात हार्ट डिजीज हो सकती है, ठीक है। एंड सिगरेट स्मोकिंग, और सिगरेट स्मोकिंग से भी आपको hemoglobin की वैल्यू जो है वो अधिक मात्रा में आपको देखने को मिल सकती है। तो आप डिजीज के नाम याद रख लेना, जो जो चीज कॉजेज होती है उसके नाम याद रख लेना, सिम्टम्स के आपको नाम पता होना चाहिए कि लो एचबी और हाई एचबी में कौन सिम्टम्स पता होते हैं। तो दोस्तों ये थी एचबी estimation की बेसिक नॉलेज। कहीं भी कोई डाउट लग रहा हो नीचे आप कमेंट कर देना, डाउट क्लियर कर देंगे। और जहां तक मैंने आपको सीरीज करा दी है थ्योरी बेस्ड एमसीक्यूज की, उसके एमसीक्यूज रेडी हो चुके हैं, हो सके अगली वीडियो आपको मिल सके एमसीक्यूज की। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और अभी तक आप नए हो मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर देना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर देना। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।